नमस्कार साथियों, मेरा नाम Mayank है और इस बार South Asian University के entrance एग्जामिनेशन में मास्टर इन International Relations में इंडिया में मेरी Rank 4 आई है। तो मैं DKT के माध्यम से आपको South Asian University के बारे में और अपनी entrance एग्जामिनेशन की स्ट्रेटेजी के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले South Asian University के बारे में जान लेते हैं। South Asian University Delhi में लोकेटेड है और ये सार्क मेंबर कंट्रीज़ के द्वारा इस्टेब्लिश की गई थी। और जो जो मेंबर हैं सार्क कंट्रीज़ के, जैसे कि इसमें नेपाल, भूटान, अफ़गानिस्तान, श्रीलंका, इंडिया, मालदीव्स, ये एट कंट्रीज़ इन्वॉल्व हैं इसमें। और अब बात करते हैं SAU के exam pattern के बारे में। SAU के जो फॉर्म आते हैं वो आपके मार्च अप्रैल में आते हैं और इसका entrance एग्जामिनेशन मई में होता है। और ये ये जो exam कंडक्ट होता है वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के माध्यम से होता है, जिसमें 50 क्वेश्चंस आते हैं और ये 50 क्वेश्चंस आपको टू आवर्स के अंदर सॉल्व करने होते हैं। इन 50 क्वेश्चंस में करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, करंट अफेयर से रिलेटेड जो इंटरनेशनल ग्लोबल इवेंट्स हैं, जो मेजर इंपॉर्टेंट ग्लोबल इवेंट्स हैं उनसे रिलेटेड, जो सार्क कंट्रीज़ के इंटरनल अफेयर के इंपॉर्टेंट कुछ इवेंट्स हुए हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, जो जो कुछ बायलेटरल रिलेशंस हैं सार्क कंट्री के बीच में या इंटरनेशनल लेवल पे कोई भी बायलेटरल रिलेशंस हैं इन सार्क कंट्रीज़ के दूसरे कंट्रीज़ के साथ, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। IR theory, international relation theory से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। साथ में ही कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। ये सारा क्वेश्चंस आता है और कुछ रैंडम क्वेश्चंस होते हैं जो जनरल अवेयरनेस और जनरल नॉलेज से रिलेटेड होते हैं। जो मेरी स्ट्रेटेजी रही है SAU entrance examination को लेकर, जो MA in International Relations में था, उसमें जो मैंने सोर्सेस रखे थे उसमें सबसे पहला जो सोर्स था जो मैंने पढ़ा था वो था ग्लोबलाइजेशन ऑफ वर्ल्ड पॉलिटिक्स, जिसे मैं बहुत इंपॉर्टेंट बुक मानता हूँ। मैंने एक ही बुक कवर करी थी और उस बुक उस बुक्स के सारे को सारे चैप्टर्स इंपॉर्टेंट हैं। वो 27 चैप्टर्स हैं, वो 27 चैप्टर्स आप पढ़ लीजिए। वो 27 चैप्टर आप फर्स्ट रीडिंग में पूरी पढ़िए। सेकंड रीडिंग में आप स्पेशल फोकस दीजिए जो IR के थ्योरीज़ हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस की जो थ्योरीज़ हैं उन पर आप फोकस करिए। जैसे कि उसमें रियलिज़म की थ्योरीज़ हैं, उसमें लिबरलिज्म की थ्योरीज़ हैं, Marxism, feminism, post colonial and de colonial approaches हैं और सोशल कंस्ट्रक्टिज्म है। तो ये थ्योरीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इन थ्योरीज़ पे ज़्यादा फोकस करिए। और साथ में क्या कीजिए आप, जो साथ में ही जो ग्लोबलाइजेशन ऑफ वर्ल्ड पॉलिटिक्स है उस बुक के साथ आपको सेल्फ टेस्ट क्वेश्चंस मिलते हैं, वो ऑक्सफोर्ड की वेबसाइट पर मिलते हैं, उसे ज़रूर प्रैक्टिस करिए। इससे क्या होगा कि जब आपको लास्ट टाइम रिवीजन करना होगा तो आपको वो वो सिर्फ वो सिर्फ वो सारे चैप्टर्स के क्वेश्चन देख के आप ईजिली रिवाइज़ कर सकते हैं।
तो ये मेरी ग्लोबलाइजेशन ऑफ वर्ल्ड पॉलिटिक्स को कवर करने की स्ट्रेटेजी रही है कि आप सबसे पहले उस बुक को पढ़ें, उस बुक को पढ़ने के बाद जो सेल्फ टेस्ट के क्वेश्चन है उसे लगाएं और लास्ट टाइम में उस क्वेश्चंस को ही रिवाइज़ करें, क्योंकि वो बुक बहुत बड़ी है, उस बुक को कवर करने में काफ़ी टाइम लगता है। तो लास्ट मोमेंट पे जो आपने क्वेश्चंस किए होंगे, जो सेल्फ टेस्ट क्वेश्चन होते हैं, वो ऑक्सफोर्ड की वेबसाइट में मिल जाएंगे आपको। उन क्वेश्चंस को आप कर सकते हैं और उसे रिवाइज़ करें लास्ट मोमेंट पे। दूसरा मैंने किया था, मैंने करंट अफेयर्स के लिए पी टी थ्री सिक्सटी फाइव लगाया था, इंटरनेशनल रिलेशंस विज़न विज़न का। आ, तो आप आ, उसके साथ आप कोई भी ऐसा जो ईयरली कंपाइलेशन हो किसी भी कोचिंग मटेरियल का, आप उसे पढ़ सकते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस रिलेटेड। तीसरी चीज़ मैंने जो पढ़ी थी वो था, मैंने क्या किया था कि जो JNU के पीएचडी के साउथ एशियन स्टडीज़ का पेपर होता है फ्रॉम 2019 टू 2021, मैंने वो लगाया था। और साउथ एशियन स्टडीज़ का जो इम्पोर्टेंट, जो साउथ एशियन रीजन्स के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, वो क्वेश्चन लगाने से आपको एक आइडिया बन जाता है और उससे, उस आइडिया से आप ये चीज़ प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि कौन से सेक्शंस ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो आप आप ऐसा कर सकते हैं कि एनटीए की वेबसाइट से जाके JNU के साउथ एशियन स्टडीज़ के पेपर डाउनलोड करके उन्हें सॉल्व कर सकते हैं। साथ में मैंने JNU के ही MA, PISM और IRM के दोनों के तीन साल के 2019, 20 और 21 के पेपर सॉल्व किए थे। एक यूट्यूब चैनल है जिसका मैं नाम लेना चाहूँगा, वो है पॉलिटिकल पॉल साइंस हेल्प। उस उसने मेरी भी उससे भी मैंने काफ़ी हेल्प लिया था और उसके वीडियोस और उससे मैंने जो साउथ एशियन यूनिवर्सिटी के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स हैं, वो बहुत सारे पेपर जो अवेलेबल नहीं हैं, कुछ पेपर ही अवेलेबल है, उनको भी आप ज़रूर लगाएं। आप इस यूट्यूब के चैनल के माध्यम से लगा सकते हैं। साथ में ही पॉल साइंस हेल्प की आ, एक मैंने South Asian South Asian University की फोकस करके एक गाइड थी, उसे भी मैंने रिवीजन के लिए आ, मैंने किया था, तो आप भी कर सकते हैं। जो भी, क्योंकि कंट्रीज़ की प्रोफाइल्स भी करनी होती है तो आप ईज़िली उससे रिवाइज़ कर सकते हैं। साथ में मैंने टेस्ट सीरीज़ लगाई थी, आ, जो एग्ज़ाम ट्रेजरी करके एक एग्ज़ाम ट्रेजरी करके एक चैनल है, आप उससे वहाँ की टेस्ट सीरीज़ लगा सकते हैं, वो भी काफ़ी हेल्पफुल है। बट मैं ज़्यादा नहीं लगा पाया था, मैं तीन तीन से चार ही टेस्ट सीरीज़ लगा पाया था। साथ में आप क्या करें कि जो भी मेजर इवेंट्स हैं, जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं साउथ एशियन रीजन्स के, आप उसको न्यूज़पेपर से कवर कर सकते हैं। लाइक आपको अगर जो द हिंदू का वर्ल्ड पेज आता है, उसमें अगर कोई साउथ सार्क से रिलेटेड या साउथ एशियन नेशन से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं, उनके इंटरनल इवेंट्स हैं और बायलेटरल इवेंट्स हैं, तो आप उन्हें वर्ल्ड वर्ल्ड द हिंदू के वर्ल्ड पेज से नोट डाउन कर सकते हैं।
तो ये मेरी स्ट्रेटेजी रही है ये करने की। और साथ में आप इसे एक किसी भी एक किसी एक जगह इकट्ठा रखें या आप जितनी भी चीज़ें करें और एग्ज़ाम के एग्ज़ाम के एग्ज़ाम के कुछ दिन पहले उसे रिवाइज़ करते रहें। ये सारी चीज़ें काफ़ी हेल्पफुल रही हैं और ये मेरे लिए वर्क किया है। और एट लास्ट आप SAU के साथ कोई और भी IR के एग्ज़ाम्स को ज़रूर भरें, क्योंकि SAU is very unpredictable. Actually क्या है कि जो MA in International Relation है South Asian University का, इसमें थर्टी सीट्स हैं, जिसमें सिर्फ फिफ्टीन सीट्स इंडियन कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व है और बाकी जो फिफ्टीन हैं वो अदर सार्क मेंबर नेशंस के लिए। तो आप साथ में अगर आप SAU का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो साथ में आप JNU के एग्ज़ाम दे सकते हैं, साथ में आप जामिया का एग्ज़ाम दे सकते हैं, तो साथ में अदर एग्ज़ाम भी भरें। और मैं बोलना चाहूँगा आपको बार बार चीज़ें रिवाइज़ करनी चाहिए, क्योंकि आ, क्योंकि ये काफ़ी हेल्पफुल होता है जब आप लास्ट मोमेंट पे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होते हैं एग्ज़ाम में, तो कई चीज़ें आपको कई चीज़ें आपको नहीं आ रही होती, लेकिन आप अगर आपको कुछ चीज़ें भी पता है तो आप एलिमिनेट कर ले जाएंगे। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर आप पी एस IR के बैकग्राउंड के हैं या आपने पॉलिटी से अपना बैचलर्स किया है तभी आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। किसी भी बैकग्राउंड के लोग मास्टर इन International Relations का एग्ज़ाम दे सकते हैं साउ का। और साथ में ही आ, मैंने क्या किया था, जब मैं क्वेश्चंस लगाता था तो मैं उस पर फर्दर रिसर्च करता था। जैसे मैंने JNU के क्वेश्चंस लगाए साउथ एशियन स्टडीज़ के, तो साथ में आपको क्या करना है, जब भी आप क्वेश्चंस लगाएं तो उनके ऑप्शंस को भी एक्सप्लोर करना है और उससे क्या फर्दर क्वेश्चंस बन सकते हैं उन्हें नोट डाउन कर लेना है। ये काफ़ी हेल्पफुल रहता है। ये एक्सरसाइज जब आप करेंगे तो आप क्या कर सकते हैं, आपको दो तीन चीज़ें डेवलप होंगी। एक, आपको एलिमिनेशन का पता लगेगा। दूसरी चीज़, एक ही ऑप्शन से आपके बहुत सारे क्वेश्चंस कवर हो सकते हैं। तो आप ये ज़रूर करें कि जब भी आप क्वेश्चंस लगाएं तो उसके ऑप्शंस को एक्सप्लोर करने की कोशिश करें और साथ में ही उससे एक नया क्वेश्चंस बनाएं, तो इससे आपके कम टाइम में बहुत सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। तो सबसे ज़्यादा आपको क्वेश्चंस पे ज़्यादा फोकस करना है, क्वेश्चंस जितना हो सके उतना लगाने की कोशिश करनी है। और जो मैंने पहले बुक बताई थी बेलीज एंड स्मिथ, उसे कम से कम दो बार पढ़ना है। और तीसरी बार में जो आप जो मैं सेल्फ टेस्ट क्वेश्चंस की बात करना कर रहा था, ऑक्सफोर्ड वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा, ऑक्सफोर्ड की वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो आ, आ, अगर आपको वो क्वेश्चंस नहीं मिले तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि मैं वो क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कर सकूं। आ, मेरी ईमेल आईडी यहाँ अटैच कर दी जाएगी, तो आप उस पर बता सकते हैं। फर्दर आपको क्या करना है कि जब भी आप जब भी आप क्वेश्चंस लगाएं एग्ज़ाम एग्ज़ाम में, जब भी आप क्वेश्चंस क्वेश्चंस को लगा रहे हो, क्योंकि टाइम बहुत होता है, पचास क्वेश्चन होते हैं, पचास क्वेश्चंस होते हैं, टाइम बहुत मिलता है आपको, दो घंटे का समय होता है, तो सफिशिएंट टाइम है। जब भी आप कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन लगाए स्पेशली, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा उसमें आपकी आपको रीडिंग, ऐसा नहीं कि आपको एकदम तेज़ तेज़ पढ़ना है, उन्हें आराम से पढ़िए, उन्हें सोचिए, तब उनके ऑप्शंस मार्क करिए।
इससे क्या होता है, कभी-कभी आप जल्दबाजी में कॉम्प्रिहेंशंस पढ़ लेते हैं लेकिन आप कंक्लूड नहीं कर पाते हैं। तो जो कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस भी आते हैं उनके लिए आपको जनरली वो क्वेश्चंस आपको इंटरनेशनल थ्योरीज के ऊपर आते हैं। तो आपको जो मैंने पहले बताया था, जो IR थ्योरीज हैं उन्हें बहुत अच्छे से पढ़ना है, जो भी छः सात थ्योरीज हैं उन्हें बहुत अच्छे से पढ़ना है। वो बेलीज एंड स्मिथ से कवर हो जाएगी आपकी, और उसे कवर करने के बाद आपको एक सेंस डेवलप होगा। और जो कॉम्प्रिहेंशंस के क्वेश्चंस आएंगे उन्हें आप बहुत रेयरली है कि गलत करेंगे। तो कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस काफ़ी मैटर करते हैं। और आप डेली, अगर आप डेली नहीं डेली नहीं कर पा रहे हैं करंट अफेयर्स को, इंटरनेशनल रिलेटेड करंट अफेयर्स को, तो आप मंथली कंपाइलेशंस को कर लें, क्योंकि करंट अफेयर्स का भी अच्छा खासा वेटेज है। और कंट्रीज़ के प्रोफाइल को ज़रूर पढ़ें, जितने भी सार्क नेशंस की कंट्रीज़ हैं उनको ज़रूर पढ़ें। और दूसरी चीज़ है, जो भी एमिनेंट पर्सनैलिटीज़ या जो भी कोई साउथ एशियन नेशंस की जो एमिनेंट पर्सनैलिटीज़ हैं उनसे रिलेटेड कोई भी चीज़ न्यूज़ में है तो उसे भी कवर करने की कोशिश करें। वो आपको जनरली द हिंदू के वर्ल्ड पेज में अगर कोई भी इंपॉर्टेंट खबर आती है तो वो मेंशन हो जाती है, तो उसे आप नोट डाउन कर लें, क्योंकि इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन उन्हें आपको कवर करना है। आप जो भी न्यूज़ में चल रहे हैं उनसे आप कवर कर सकते हैं, उनको जो डाउन कर सकते हैं और उनको प्रिपेयर कर सकते हैं। आ, वो क्यों न्यूज़ में है, उनका आ, उनके बेस उनके बेसिक्स के बारे में जान सकते हैं। तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इस एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि उससे रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर बनते हैं। साथ में आप क्या कर सकते हैं, जैसे मुझे कंट्रीज़ की प्रोफाइल तैयार करनी थी तो हर एक कंट्री का एक आप सर्च करके उनके उसके विकीपीडिया पे जा सकते हैं। मैंने इंटरनेट का सहारा लिया था इस पर, और विकीपीडिया से आप उन्हें कवर कर सकते हैं। एक शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं हर एक कंट्रीज़ के ऊपर, जितनी भी कंट्रीज़ हैं सार्क नेशंस की, जिससे जैसे कि नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव्स, अफ़गानिस्तान, इन सारी कंट्रीज़ के बारे में आप एक शॉर्ट सा नोट्स बना लें। उनके पॉलिटी के बारे में, उनके इकोनॉमिक्स के बारे में, उनके जियोग्राफी के बारे में, वहाँ के इम्पोर्टेंट प्लेसेस हैं जो जो हेरिटेजेस हैं, यूनेस्को हेरिटेजेस हैं, वो भी आप जान लें। आ, कोई साउथ एशिया में कोई आ, जो रामसार रामसर साइट नई डिक्लेयर हुए उनके बारे में भी जान लें। कोई नई ट्रेड डील हुई है उनके बारे में भी जान लें। तो ऐसे कर कर के आप एक प्रोफाइल बना सकते हैं कंट्रीज़ की, जो कि काफ़ी हेल्प करेगी आपको इस एग्ज़ाम के लिए। ये आप इंटरनेट का भी सहारा ले सकते हैं, न्यूज़पेपर का भी सहारा ले सकते हैं, किसी सोर्स के सोर्स से सहारा ले सकते हैं। आप एशिया पे आपको फोकस करना है और स्पेशल फोकस आपको साउथ एशियन नेशन पे ज़रूर करना है। तो इसी के साथ मैं आप सभी को ऑल द बेस्ट कहना चाहूँगा और आ, मैं DKT की टीम को भी थैंक यू करना चाहूँगा जिन्हों जिन्होंने मुझे ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करा। Thank you.